देवभूमि Uttarakhand घूमे हो क्या? अगर नहीं घूमे और घूमने का प्लान कर रहे हो तो इस वीडियो में एक इंफॉर्मेशन दे देते हैं जो आपके काफी काम आने वाली है। Uttarakhand के हल्द्वानी से चंपावत, पिथौरागढ़ और मुनस्यारी के लिए 22 फरवरी से हेली सेवा शुरू होने वाली है। हेली सेवा कंपनी ने 19 जनवरी को गोलापार हेलीपैड से हेली सेवा हेतु ट्रायल किया था। इसके बाद नागरिक उड्डयन महानिदेशालय द्वारा हेलीकॉप्टर सेवा की अनुमति दी गई। हेलीकॉप्टर सेवा शुरू होने के मद्देनजर प्रशासन द्वारा हेलीपैड में आवश्यक सभी व्यवस्थाओं को चाक चौबंद कर दिया गया है। 22 फरवरी से हल्द्वानी से चंपावत, पिथौरागढ़ और मुनस्यारी के लिए हेलीकॉप्टर की सेवा शुरू होने वाली है। हेली सेवा का ट्रायल सफल होने पर डीजीसीए की अनुमति के बाद सेवा शुरू करने का यह फैसला लिया गया है। हल्द्वानी से मुनस्यारी के लिए पहली हेलीकॉप्टर सेवा सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट पर है, पिथौरागढ़ के लिए नौ बजकर पैंतीस मिनट पर और चंपावत के लिए ग्यारह बजकर पांच मिनट पर। चंपावत के लिए प्रति व्यक्ति किराया पच्चीस सौ रुपये तय किया गया है, जबकि पिथौरागढ़ के लिए तीन हजार और मुनस्यारी के लिए किराया पैंतीस सौ रुपये तय हुआ है। इन सेवाओं के शुरू होने से लोगों के पास यात्रा के लिए एक और सेवा का विकल्प शुरू हो जाएगा, उन्हें एक और सेवा का विकल्प मिल जाएगा। इसके अलावा पर्यटन गतिविधियों में भी काफी तेजी आएगी। आपको पता हो तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के छोटा कैलाश दर्शन के बाद से वहां पहुंचने वाले पर्यटकों की संख्या में वृद्धि हुई है। दिन ब दिन पर्यटन बढ़ रहा है, जिसको लेकर सरकार ने हेलीकॉप्टर सेवा शुरू करने का भी निर्णय ले लिया है। तो अगर आप भी प्लान कर रहे हैं और घूमना चाहते हैं और इस सेवा का आनंद लेना चाहते हैं तो जरूर ट्राई करें हेलीकॉप्टर से घूमने का। Uttarakhand देवभूमि घूमने के लिए बेहद ही खूबसूरत जगह है और यहाँ घूमने वालों की संख्या आए दिन बढ़ती ही जा रही है। और ऐसे में अब सरकार ने भी लोगों को घूमने में आसानी हो और उन्हें एक अलग तरीके का एक्सपीरियंस मिले, उन्हें हेलीकॉप्टर सेवा का भी एक्सपीरियंस मिले, उन्हें हेलीकॉप्टर से भी घूमने को मिल सके, पहाड़ों को देखना मिले, वादियों का आनंद लेने का एक मौका मिल सके, इसके लिए हेलीकॉप्टर सेवा शुरू हो रही है जो कि 22 फरवरी से शुरू हो रही है। अब आप ज़रूर बताएं, क्या आप इस हेलीकॉप्टर सेवा का आनंद लेना चाहते हैं? क्या आपको भी लगता है कि हेलीकॉप्टर सेवा से पर्यटन गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी और यह सेवा आप लोगों के लिए काफ़ी सहायतापूर्वक होगी, इससे काफ़ी इजी हो जाएगा घूमना और एक अलग तरीके का एक्सपीरियंस भी मिलेगा। आपकी क्या है राय, हम तक ज़रूर पहुंचाएं कमेंट करके।